इस्टुडेंट्स आज हम आनलाइन क्लास के अंदर एक नए टॉपिक के साथ आए हैं वह टॉपिक्स बताने से पहले ये बताएंगे कि आप लोगों का जो है इधर में बक्रीद का और संडे और अक्षा बंधन का खालीडे था ठीक अगला दीन ये चार तारीक एक नए टॉपिक के हम साथ आए हैं कोविग नाइंटिन के दौर में हमें और आपको ये पूरे सिस्टम को एक चैलेंज है कि हमें इस कठिनाई के दौर में कैसे चलना है साथ में हमें अच्छा पढ़ाई करना है अच्छे नालेज रखना है और कंप्टीशन को भी अच्छे डंग से क्लियर करने हैं ये सारी ब्यवस्थाएं आवाइन होंगी जैसा जैसा यह दौर थोड़ा हलका होता रहेगा वैसे सिस्टम में परिवर्तन होते हुए देखने को मिलेगा तो परिवर्तन कैसे होगा हमें और आपकी एक बेहतरी सोच से परिवर्तन होगा यदे हमारी सरीर स्वस्थ है तो उस स्वस्थ सरीर में स्वस्थ मस्तिश रहता है और उस मस्तिश के द्वारा यदे हम सही बात सोचते हैं तो हमें जीवन में हमेशा जो कठिनाई दोर होता है वह सही बात सोचीने पर हमें उस कठिनाई से मुक्ति मिलती है तो यह जो है COVID-19 जो आपका चाइनीज वेपन के रूप में पूरा देश पूरा विश्वत्रस्त है और उससे हम लड़ रहे हैं और यह धिशम परिस्तिती में हम आलाइन क्लास में पढ़ रहे हैं इस गुलो में नव जाकर फिर भी उसमें हमें और आपको सतरकता से सुरक्षित होकर सुरक्षित रहकर अपने आपको चुनवती पूर्वक रहते हुए हर सिस्टम का एक सुटेबल जबाब देना है तो ज चुनवती को शिवकार किया गिया है तो उसका सुटेबुन जवाब दिया जाए तो यह सारी चीजें तो हम बार-बार आनलाइन क्लास के अंदर्स आपको देते रहेंगे बट इस बात पर आपको ध्यान देना है कि आज हम तुडेस स्टार्टेट्स निव टॉपिक्स के अ एक बात कहोंगा कि इस चैनल को लाइक की जिए सट्क्राइब की जिए और वेल आइकन्स को ठीक है प्रेस करें स्टुडेंट्स इसी के साथ हम टॉपिक पर आते हैं कि आज हम टॉपिक लेकर क्या है तो इस तुडेंट्स आज हमारा टॉपिक है Modern Symbols of Elements Modern Symbols of Elements आधुनिक संकेतांग आधुनिक एलिमेंटों का संकेतांग क्या है? आधुनिक दौरमी एलिमेंट तत्तों का जो है सिंबल्स क्या है? उस पर हम डिस्कस करेंगे तो यह points क्या बोल रहा है? उसको हम पहले ध्यान देंगे क्या कह रहा है इस points के अंदर? यह जो भी points है यह सारे NCIT के points है इन NCIT के points को students यदि line by lines यदि आप अध्यान करते हो तो यह जो है आपको competitions के अंदर यह सही मार्क दरसन दिलाता है और आप जो है competitions clear कर जाते हैं तो आईए हम यह modern symbols आपको elements के अंदर points क्या बोल रहा है NCIT का उसको देखे इन order to the right the chemical reactions यानि chemicals reactions के अंदर क्या orders होते हैं conventionally each element is the represented noted by a separate symbol यानि chemicals reactions के अंदर convertly each elements को प्रतेक elements को represented कैसे किया जाता है separately उस symbols को हम देखेंगे क्या बोल रहा है यह जो है invited comma के अंदर सम पॉइंट्स को रख रहे हैं इसको ध्यान दिया जाएगा दो symbols of an element is the first letter और first letter and another letter आप the English name are lighting name of the element ओके यानि कह रहा है कि जो एलिमेंट का English name होता है उसका फश्च लेक्टर आप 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 अने दर स्लेक्टर को हम represent करते हैं तो उस symbol को हम modern symbols of elements कहते हैं एक बार फिर इसको हम repeat करते हैं यदि किसी element के English name का फश्च लेक्टर उस element का modern symbol होता है और इने दर वर्डों में कहेंगे कि यदि किसी elements का symbols in others रूप में यानि lighting रूप में दिया जाता है तो उस element का modern symbols of elements होता है तो यह हो गया तो हम दो तरह से देते हैं एक तो इस नेमिंग के फश्च लेटर के आधार पर दिया जाता है और दूसरा एने दर्स वर्डों के आधार पर दिया जाता है और तीसरा रखते हैं the symbol of hydrogen hydrogen का symbol क्या है तो हाइड्रोजन है यहां हाइड्रोजन हमने लिखा इसका फश्च लेटर जो दिखाई दे रहा है वह यह तो यह जो है उसका symbol क्या हो जाएगा यह हो जाएगा होगे clear हुआ बिल्कुल clear हुआ next points में हम आते हैं दूसरा example the symbol of oxygen the symbol of oxygen oxygen में ओ फश्च लेटर है इसलिए जो है इसका symbol क्या हो जाएगा ओ हो जाएगा तो students आपने विल्कुल clear कर लिया कि किसी भी element के English name का फश्च लेटर ही उस element का symbol होता है ओके third हम देते हैं अब कहेंगे sir lighting में कैसे आप बोल रहा है थे lighting में the symbol of copper is cu ओके अब कहेंगे sir इसमें copper है तो c से है आप यहाँ symbol cu दे रहा है तो कुछ ऐसे element है जैसे carbon है क्लोरीन है कापर है ठीक है तो इसमें कार्बन है कार्बन है तो इस कार्बन का symbol है सी हम देते हैं ओके यह जो है फश्च लेटर हो गया क्लोरीन है क्लोरीन है तो इसका जो है फश्च लेटर जो है सी हो जाएगा अब इसको अलग करने के लिए तो इने दर लेटर में यल लगा देंगे तो यह सील हो जाएगा ओके अब आजाएए अब लाइटिंग वर्ट में हमने क्या कहा यहां कॉपर है को यहां सी होना चाहिए यह तीनों के नाम में फश्च लेटर थी तो जो है फश्च एलिमेंट आता है तो उसको जो है सिंबल सी लगा देते हैं एने दर उसको डीफर करने के लिए एने दर सेकेंड जब लेटर लेकिंग लिखेंगे तो इस्माल से लिखेंगे तो वह दे देते हैं सियल हो जाता है अब यहां कापर को देने के लिए इसको लाइटिंग नेम में दिया जाएगा तो कापर आप कापर इस सी यू हमने दिखाया है इसमें ब्रेकेटिंग में हमने पॉइंट सो कर दिया है यहां फर्ष्ट और सिकेंड लेटर नेम नेम तो इसलिए यहां इसका फर्ष्ट और सेकन लेटर सी यू लग रहा है इसलिए यह लेटिंग में के आधार में पर जिसको हम दिखा रहे हैं लाइटिंग नेम के बेस पर symbols derivatives form the lighting names of the elements अब उसका टिंग form जो है उसको हम दिखा रहे हैं यहाँ English name of the element symbols lighting name of elements फर्ष्ट जो है आपका sodium है क्या है sodium तो sodium है तो इसका sodium का symbol यसोना चाहिए यसोना चाहिए लेकिन जो है यस नहीं इसको lighting name के अधार पर इसका symbol दिया गया है यह तो यह है नाइट्रियम तिक्ए नाइट्रियम जो है यह जो है यह फर्स लेटर तिक है फर्स लेटर यह और सेकेंड ए इसलिए लेकिन नेम के वेस पर जो है इसको दिया गया है आपका यह ने sodium का potassium जो है इसको के तो यह इसका पी होना चाहिए बट जो है हमने के रखा तो यह जब के रखने का मतलब यह lighting name के वेस पर जो है रखा गया है potassium का symbol तो यह हो गया कैलियम ठीक है यह रहा अब आगे है iron iron का आई होना चाहिए बट यहाँ यह फी रखा गया है तो यह फी का मतलब यह lighting name है तो यह फीरम हो गया आपका lighting name इसलिए यह फी फॉस लेटर है तो इसलिए क्या हो गया यह यह फी हो गया ओके पर आपकर हमने बताया था कापर हम जो है sc qu यह यह आपकर हमने रख़ दिया अब यह है शिलवर शिलवर एजी एगरीणीटम जो है एग्रीणीटम तो एग्रीणीटम शिलवर जो है यह सोना चाहिए मुश लेटर इंगली से लेकिन नहीं एजी रखा गया है क्यों रखा गया है कि कुछ एलिमेंटों का फस लेटर और सेकेंड लेटर से मिलते हैं इसलिए उनको डीफर करनी के लिए लाइटिंग नेम के बेस पर उनके सिंबल को डीफर कर दिया गया है तो यहां रखा गया है अब आज यह गोल्ड है गोल्ड जो है तो यह है ऐहनम तिक है यहां दिखाई दे रहा है एख से लिनोड किया गया है लाइटिंग हून तो इस्टुडेंट्स लाइटिंग नेम सिंबल्स और यह जो है इंग्लिस नेम उनका याद रखेंगे क्योंकि यह जो है बराब और एक्जाम में पूछे जाते हैं तो इस्टुडेंट्स यह टापिक को हमने बड़ा ही क्लियर आपको किया इसमें एक एक पॉइंट्स आपका क्लियर हो गया कहीं भी किसी भी पॉइंट्स पर आपको डाउट नहीं है इसी के साथ मैं कहूंगा बार बार इसको कि आप इस वीडियो को अच्छे ढंक से करिएगा और इस पर जो है होम वर्क्स के रूप में कुछ कोश्चन दे देती हैं उन को तो कोश्चनों को आप प्लीज जो है साल करियेगा तो कोश्चन राइट करिए इस्टुडेंटेट्स पेन एंड गॉपी एंड इस्टार्ट दा राइट कोस्चन ओके पॉस्चन फस what is modern symbols of elements question second question second what is symbol of hydrogen question third what is symbol of potassium element question third what is symbol of gold elements what is symbol of gold elements okay to students in question ko a sharp character checker okay